Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं GPAT 2021 की Dates के बारे में। सो National Testing Agency ने GPAT 2021 के जो Dates हैं वो अनाउंस कर दिए हैं और ये अनाउंसमेंट के अकॉर्डिंग टू GPAT एग्ज़ाम के जो registration है वो स्टार्ट हो जाएंगे 23 December से और registration आप कर सकते हैं 22 January 2021 तक। मतलब कि 30 डेज़ का टाइम पीरियड है कि ये 30 डेज़ मतलब कि वन मंथ जितना आपको टाइम मिलता है ये Examination Form को सबमिट करने के लिए और GPAT 2021 के लिए अप्लाई करने के लिए। फिर last date for submission of examination fee, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है कि registration करने के बाद आपका एप्लीकेशन तभी कंफर्म होता है कि जब आप Examination fee जो है वो सबमिट करते हैं। तो NTA ने जो डेट दी है last date for submit the examination fee for GPAT 2021, that is 23 of January 2021। फिर ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ है इस बार GPAT के फॉर्म्स के अंदर कि करेक्शन इन फॉर्म, कि कई बार क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स फॉर्म फिलअप करते हैं और बहुत सारे कुछ ऐसी गलतियों के कारण फॉर्म जो है वो रिजेक्ट होते हैं। तो इस बार एक ये अच्छा एक चेंजेस है NTA द्वारा कि जिसके अंदर स्टूडेंट्स को 25 जनवरी से 30 जनवरी का जो टाइम पीरियड रहेगा उस दौरान करेक्शन के लिए टाइम पीरियड दिया जाएगा कि ये टाइम के अंदर 25 जनवरी से लेकर 30 जनवरी 2021 के बीच में आप जो है वो आपके फॉर्म में जो भी कोई मिस्टेक्स थे वो अच्छे से करेक्ट कर सकते हैं। तो करेक्शन के लिए भी इस बार आपको अलग से टाइम जो है वो दिया हुआ है NTA ने। उसके बाद डेट ऑफ GPAT Examination, ये सबसे बड़ी बात की एग्ज़ाम कब है, तो 22 और 27 फरवरी 2021 को एग्ज़ाम होगी GPAT की। मतलब कि फरवरी के अंदर 22 एंड 27 फरवरी ये दो Dates जो है वो NTA ने दी है GPAT Examination के लिए।
तो जो ऑफिशियल प्रेस रिलीज़ को हम यहाँ पे देखें कि जो NTA ने रिलीज़ किया है, तो इसके अकॉर्डिंग टू लिखा है कि public notice for inviting the online application for graduate pharmacy aptitude test 2021, 23 December का ये ऑफिशियल प्रेस रिलीज़ है, सर्कुलर है कि जिसके अंदर प्रॉपर इंफॉर्मेशन जो है दी गई है अबाउट द GPAT की। GPAT की एग्ज़ाम तो अब सभी को पता ही है कि Graduate Pharmacy Aptitude Test की जो National Level Entrance Examination है for entry into the M Pharm programmes, कि जो बी फार्म के बाद मास्टर डिग्री के जो कोर्सेज है उसके अंदर एडमिशन के लिए एज वेल एज जो बेनिफिट्स हमने आपके साथ डिस्कस किए थे कि GPAT एग्ज़ाम के जो बेनिफिट्स है कि आपको स्कॉलरशिप मिलती है, रैंक जनरेट होता है, उसके बेसिस पे आप अच्छे इंस्टीट्यूशंस के अंदर एडमिशन ले सकते हैं, स्कॉलरशिप के कारण फाइनेंशियली आपको हेल्प रहती है और जितना आपका हायर रैंक उतने आपको जो है वो अच्छे इंस्टीट्यूशंस मिलते हैं for the master degree courses. तो यहाँ पे जो है वो पूरा शेड्यूल दिया हुआ है कि dates, fee and application procedure for GPAT 2021। तो सबसे पहले तो registration कब से स्टार्ट हो जाएंगे, मतलब कि 23 December से ही registration जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं और 22 जनवरी 2021 तक registration प्रोसेस चलेगी। तो एटलीस्ट 30 डेज या फिर हम कहें कि 1 मंथ मिलता है स्टूडेंट्स को ये एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करने के लिए। फिर जो आपको Examination fee सबमिट करनी है, तो Examination fee सबमिट करने के लिए 23 जनवरी 2021 लास्ट डेट है। तो ये खास आपको याद रखना है कि जो लास्ट डेट से पहले ही आपको जो है वो अच्छे से आपकी Examination fee सबमिट कर देनी है। और उसके लिए बहुत सारे ऑप्शंस दिए हैं कि अलग-अलग Canara बैंकिंग से, कि Canara बैंक है, ICICI के credit card, debit card, net banking as well as Paytm payment mode से आप पेमेंट कर सकते हैं। नेट बैंकिंग भी अवेलेबल रहेगा। फिर ये काफ़ी इम्पोर्टेंट एक ऑप्शन दिया है इस बार कि correction in the particulars particulars application form, और वो भी Online होगी कि मतलब कि Online एक पोर्टल खुलेगा कि उस वक्त आप जो है वो करेक्शन कर सकते हैं कि कोई मिस्टेक कई बार होती है, स्पेलिंग मिस्टेक्स होती है, कोई फ़ोटो सिग्नेचर जो आपको अपलोड करने होते हैं, तो उसके अंदर कोई मिस्टेक है, कोई करेक्शन है, तो ये 25 से लेकर 30 जनवरी के बीच में जब ये पोर्टल रीओपन होगा तो उस वक्त आप जो है आपका करेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद इम्पोर्टेंट है कि डेट, तो डेट में लिखा है कि 22 slash twenty seven February two thousand and twenty one. उसके बाद ये तो ड्यूरेशन है कि ऑलवेज 180 मिनट्स थ्री आवर्स का पेपर रहता है GPAT का। टाइमिंग भी दिया है Examination का कि जो मॉर्निंग शिफ्ट का जो पेपर होता है that is nine A M to twelve P M और जो इवनिंग शिफ्ट का जो पेपर होता है वो थ्री से लेकर six P M. Mode of examination तो online है, इसलिए computer based test C B T, medium of question paper. तो यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि मीडियम सिर्फ इंग्लिश रहता है GPAT एग्ज़ाम के अंदर, ऐसे कोई ऑप्शंस नहीं है इसके अंदर कि लोकल लैंग्वेज में या फिर हिंदी में भी पेपर आता है, तो ऐसा कोई नहीं होता options. Only the medium is English medium of this question paper of GPAT 2021 exam. And जो सिलेबस है वो ऑलरेडी GPAT ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर अपलोड किया हुआ है, तो वो आप चेक कर सकते हैं। अब बात आती है फ़ीस की कि फ़ी कितनी पे करनी है। तो इस बार जो है वो GPAT एग्ज़ाम्स के फ़ी पिछले साल के अकॉर्डिंग टू इंक्रीज़ हो चुके हैं कि पिछले साल जो मेल कैंडिडेट्स के लिए एक हज़ार छः सौ रुपये थे, वो इस बार जनरल कैटेगरी के मेल कैंडिडेट्स के लिए है टू थाउजेंड रुपीज़। वही फीमेल्स के अंदर भी टू हंड्रेड रुपीज़ इंक्रीज़ हुए कि वो जो पहले एट हंड्रेड रुपीज़ फ़ी थी उससे इंक्रीज़ होके हो गया है वन थाउजेंड रुपीज़। तो GPAT 2020 का जो है फ़ीस स्ट्रक्चर मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, तो उसके अंदर हमने देखा था कि उस वक्त बॉयज़ के लिए थे एक हज़ार छः सौ रुपये और गर्ल्स के लिए थे एट हंड्रेड्स। फिर S C S T, physically handicap students, transgender वगैरह बॉयज़ के लिए एट हंड्रेड और S C S T transgenders और गर्ल्स के लिए एट हंड्रेड था, जो इस बार एटलीस्ट गर्ल्स और के लिए टू हंड्रेड रुपीज़ इंक्रीज़ हुआ है और बॉयज़ के लिए फोर हंड्रेड के, जिसके तौर पे इस बार जो है वो एक हज़ार छः सौ की जगह टू थाउजेंड रुपीज़ फ़ी है और गर्ल्स के लिए ये वन थाउजेंड फ़ीस जो है इस बार लेटेस्ट जो इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग टू है और टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो 2021 के लिए जो आपको इस बार जो फ़ी पे करनी है वो जनरल कैंडिडेट्स के लिए टू थाउजेंड हो चुकी है और फीमेल्स के लिए वो one thousand general category, transgender के लिए रखा है वन थाउजेंड रुपीज़ और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी हो, S C S T P W D O B C N C L के मेल कैंडिडेट्स के लिए भी वन थाउजेंड और सेम कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट्स के लिए भी वन थाउजेंड है। और यहाँ पे खास इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए हैं, वो खास अच्छे से समझना ज़रूरी है एग्ज़ाम के अंदर अप्लाई करने के लिए। तो GPAT 2021 through online mode only, कि कैंडिडेट्स को जो अप्लाई करना है वो सिर्फ Online अप्लाई ही करना है। The application form in any other mode will not be accepted. किसी और मोड से एप्लीकेशन जो है वो एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। सिर्फ ऑफिशियल वेबसाइट की, जो NTA की ऑफिशियल वेबसाइट है कि ये वाले वेबसाइट, उसी पे आपको Online registration करना है। Only the application is to be submitted by candidate. Multiple application form submitted by candidate will not be accepted any cost. मतलब कि एक कैंडिडेट को एक ही एप्लीकेशन सबमिट करनी है। मतलब कि आप अलग अलग ईमेल आईडीज डाल के एक से ज़्यादा एप्लीकेशन सबमिट करोगे तो वो वैलिड नहीं होगा। One candidate means one application, because कोई मिस्टेक होगी तो फिर से आपको registration नहीं करना है। यहाँ पे करेक्शन के लिए और आपको डेट दी जाई है कि 25 से लेकर 30 जनवरी के बीच में जो भी आपको कोई करेक्शन करने हैं तो ये टाइम पीरियड के अंदर आप कर सकते हैं। इसलिए ध्यान रखिए कि एक ही बार अप्लाई करना, दो या तीन बार आप अलग अलग ईमेल आईडीज डाल के registration नहीं करना है आपको। फिर डिटेल इन्फॉर्मेशन जो है वो इंफॉर्मेशन बुलेटिन के अंदर अवेलेबल है कि जो NTA की ऑफिशियल वेबसाइट पे रखे हैं, और जो भी कोई आपको क्वेरीज हो तो हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये हेल्पलाइन नंबर भी NTA ने दिया हुआ है। तो एक बार अब हम चेक कर लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट को। तो सबसे पहले आपको जो ऑफिशियल वेबसाइट जो चेक करनी है तो ये वाली वेबसाइट की gpat dot N T A dot N I C dot in, यही ऑफिशियल वेबसाइट है GPAT का। कि यहाँ पे graduate pharmacy aptitude test GPAT 2021 के सभी डिटेल्स आ चुके हैं। और यहाँ पे जब आपको अप्लाई करना है तो होम बटन पे आपको क्लिक करना है और होम बटन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो अप्लाई फॉर GPAT 2021 आपको लिखेगा। वहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक नया पोर्टल जो है वो साइड में ओपन हो जाएगा कि जहाँ पे आप registration कर सकते हैं। Registration यहाँ पे करना है, न्यू registration पे आपको क्लिक करना है और न्यू registration के यहाँ पे लेकर के registration, application form, image upload and fee payment. तो यहाँ पे सब डिटेल यहाँ पे भी दी हुई है कि इंफॉर्मेशन बुलेटिन आपको सबसे पहले डाउनलोड कर लेना है अच्छे से। तो ये पूरा 53 पेज का इंफॉर्मेशन बुलेटिन जो है वो आप डाउनलोड कर लेना और यहीं पे सभी इंफॉर्मेशन जो है वो दी हुई है स्टूडेंट्स के लिए कि ये आप देख सकते हैं इंफॉर्मेशन बुलेटिन की, जिसके अंदर NTA ने सब डिटेल आपको दी हुई है इंडेक्स वाइज। कि सबसे पहले NTA का ये इंडेक्स, इंडेक्स के अकॉर्डिंग टू सभी डिटेल्स दी है कि एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, choice of cities for exam centre, फिर टेस्ट प्रैक्टिस सेंटर्स कहाँ पे रहेंगे आपके, फिर कौन से अलग अलग रूल्स एंड रेगुलेशन है, ये सभी डिटेल्स यहाँ पे प्रॉपरली दी गई है। तो ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन को एक बार अच्छे से पढ़ने के बाद ही आपको जो है वो आपका फॉर्म सबमिट करना है। तो इसके ऊपर भी एक अलग से हमारा वीडियो लेक्चर आएगा कि जिसके अंदर प्रॉपर इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि जो रिगार्डिंग है इंफॉर्मेशन बुलेटिन। अब बात करते हैं आगे कि आपको जो ध्यान रखना है स्पेशली कि Application Form जो है वो सबमिट करते वक्त कोई मिस्टेक नहीं करनी है और रेगुलरली प्रिपरेशन आपको कंटिन्यू रखनी है। प्रिपरेशंस के लिए आप PHARMAROCKS के मोबाइल ऐप के ऊपर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज सॉल्व कर सकते हैं कि जो प्राइस रहेगी सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ और आपको topic wise test series provide कर दी जाएगी कि जो रहेगा PHARMAROCKS के मोबाइल ऐप के ऊपर कि वहाँ पे आप अफोर्डेबल प्राइस में GPAT test series, video lecture and study material को एक्सेस कर पाओगे for the preparation of GPAT exam. So join कर सकते हैं WhatsApp group nine four two six one eight zero three six, WhatsApp helpline number, and also you can contact to Mister Amar sir, founder of PHARMAROCKS. So good luck and all the best.